Hello and welcome to Lers crack it. मेरा नाम है Abhishek और हम अपनी सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा कि हमारा फ्री telegram channel है let's crack it के नाम से, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो उसको ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लेना, जिससे कि सारे अपडेट्स आपको मिलते रहें और कोई भी अपडेट्स आपसे ना छूटे। और अगर आपको मुझे व्हाट्सएप करना है या कॉल करना है तो एक ही नंबर है seven double six five eight zero double four two one, तो आप उसी पे कॉल या मैसेज कर सकते हैं। तो पिछली वीडियो में हमने हमने अब तक ललिता सुरदेव तक पढ़ लिया था। नेक्स्ट हम आगे कंटिन्यू करते हैं भूदेव से। तो भूदेव ने असेंड किया अपना थ्रोन अपने फादर का 875 एडी में, और जो पांडुकेश्वर ग्रांट्स हैं उनमें इनका नाम मेंशन नहीं है। तो ये बात ध्यान रखने वाली है कि जो पांडुकेश्वर में जो कॉपर इंस्क्रिप्शन हमें मिले थे, जो हमने पिछली वीडियो में भी देखे थे, तो वहाँ पे इनके नाम मेंशन नहीं है। He has been referred in Bageshwar inscription. तो बागेश्वर इंस्क्रिप्शन में इनका नाम है, पांडुकेश्वर में नहीं है। तो यहाँ पे इनको किंग ऑफ किंग्स यानी कि राजाओं का राजा, इस तरह से इनको डिस्क्राइब किया हुआ है। ये स्पिरिचुअल थे नेचर में and had a great respect for Brahmans. Brahmans के लिए इनके इनके अंदर बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट थी और स्पिरिचुअल थे, यानी कि भगवान में या पूजा में काफ़ी विश्वास रखते थे। He was the last ruler among the direct descendants of Nimbarta Dev. जो निम्बर्ता देव थे उनके लास्ट रूलर थे ये, कि जो डायरेक्ट डिसेंडेंट्स थे, यानी कि जैसे निम्बर्ता देव के बेटे हुए फिर उनके बेटे हुए, तो ये जो जीनियोलॉजी चल रही थी इनकी, उसमें ये लास्ट रूलर थे। And was succeeded by collateral rulers. बाद में फिर कोई दूसरे कोलेटरल रूलर्स आए जो उनके साथ के थे, उसी डायनेस्टी में थे, लेकिन इनकी फैमिली से बिलोंग नहीं करते थे। उसके बाद आते हैं सलोनादित्य। तो इन्होंने न्यू लाइन ऑफ रूलर्स, क्योंकि जो ऊपर थे भूदेव वो लास्ट रूलर थे अपनी लीनिएज के। उसके बाद सलोनादित्य है, ये इन्होंने नए लाइन ऑफ रूलर्स की स्थापना की। उसके बाद इनके बेटे आए इच्छाता देव 920 एडी में। फिर इनको सक्सीड किया इनके बेटे देसाता देव ने 930 एडी में। जो देसाता देव थे ये ग्रेट वॉरियर थे, but has no detail of his battles fought. हमें इनके जो इन्होंने बैटल्स वगैरह लड़ी हैं इसके बारे में हमें कुछ खास इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन ये अपने आप में एक बहुत ही ग्रेट वॉरियर थे। जो देसाता देव है, he had a great respect for Brahmins and devotee of Maheshwara या लॉर्ड शिवा, यानी कि लॉर्ड शिवा के ये जो थे बहुत ज़्यादा डिवोटी थे। तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सब शैविज्म के ही फॉलोअर्स चल रहे हैं। वैष्णविज्म अभी यहाँ पे Uttarakhand के अंदर या गढ़वाल में, कुमाऊं में नहीं आया है। ज़्यादातर जो रूलर्स हैं वो शिव जी के फॉलोअर हैं यहाँ पे। उसके बाद आते हैं next is Padmata Dev, who succeeded his father in 945 AD। फिर फेमस, ये जो पद्माता देव हैं ये अपनी चैरिटेबल एक्टिविटीज़ की वजह से फेमस हैं, और इनको जो है बाली, वैकर्तना, दधीची और विक्रमादित्य से कंपेयर किया जाता है, क्योंकि इन लोगों ने, जैसे दधीची ने अपने पूरा हड्डियाँ दान कर दी थी, विक्रमादित्य ने काफ़ी दानी थे, तो ये सभी लोग बहुत दानी थे। तो इसलिए ये मतलब इनसे कंपेयर कर सकते हैं कि ये जब इतने दानी थे, इन्होंने इतना दान किया, तो उसी हिसाब से पद्माता देव भी थे, उन्होंने भी बहुत ज़्यादा दान दक्षिणा वगैरह अपने टाइम पे की।
इनका पैशन था आर्किटेक्चर के लिए, यानी कि ये जो थे बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में बहुत ज़्यादा बिलीव रखते थे। कंस्ट्रक्टेड फ्यू श्राइन्स, उन्होंने कुछ श्राइन्स बनाई जोशीमठ में और कुछ श्राइन्स इन्होंने बैजनाथ में भी बनाई। Padmata Dev was succeeded by his son Subhiksha Rajadev. तो पद्माता देव के बाद उनके बेटे आए सुभिक्षा राजा देव, जो कि लॉर्ड विष्णु के डिवोटी थे। तो यहाँ से थोड़ा चेंज होता है, अभी तक सब शिव जी के फॉलोअर आ रहे थे, अब सुभिक्षा राजा देव जो थे ये लॉर्ड विष्णु के। क्वेश्चन कभी कभी UKSSSC वाले पूछ सकते हैं कि इनमें से कौन से राजा ऐसे थे जो लॉर्ड शिवा के फॉलोअर नहीं थे, या ऐसे कौन से राजा हैं जो लॉर्ड विष्णु के फॉलोअर हैं, है ना। तो इनमें से आपको जब आप पढ़ते हैं तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है किस रूलर ने वो किस चीज़ में बिलीव करते थे, क्योंकि ये Uttarakhand के आर्ट एंड कल्चर का पोर्शन हो जाएगा। और अगर आप पीसीएस का Mains लिखेंगे उसमें ही आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। Two more kings of the Katyuri dynasty, दो और किंग्स थे कत्यूरी डायनेस्टी के, कौन? एक धर्मदेव और एक वीरदेव, ये भी पावर में आए। फिर आगे कहता है कि when Birdev died dissension broke out, यानी कि जब वीरदेव की डेथ हुई, सॉरी, जब वीरदेव की डेथ हुई तो अब ये आया कि भाई कौन जो रूलर है वो आगे थ्रोन के ऊपर आएगा। तो इसकी वजह से फिर वहाँ पे लड़ाई वगैरह हुई और कत्यूरी किंगडम जो है वो डिसइंटीग्रेट होना शुरू हो गया। फिर जब वो कत्यूरी किंगडम डिसइंटीग्रेट हुआ तो उसके कई सारे ग्रुप्स बन गए। तो एक ग्रुप सेटल हुआ अस्कोट में, फिर एक दोती में, एक बारामंडल में और एक द्वाराहाट में, लखनपुर में। तो ये जो है इस तरह से करके जो अलग अलग ग्रुप्स थे, जब कत्यूरी किंगडम टूट गया तो उसके तीन चार टुकड़े हो गए और ये चार टुकड़े जो हैं अलग अलग सेटल हो गए अलग अलग जगहों पे। जो डिफरेंट ग्रुप्स थे द्वाराहाट फैमिली के, जो फोर्थ ग्रुप था ना द्वाराहाट वाला, तो जो डिफरेंट ग्रुप्स थे द्वाराहाट फैमिली के, इन्होंने इस्टेब्लिश किया टाउनशिप ऑफ द्वाराहाट। तो द्वाराहाट इन्होंने ही वहाँ पे क्या किया, इस्टेब्लिश किया। किंग्स ऑफ द्वाराहाट, जो किंग्स थे द्वाराहाट के वो कौन थे? वो गुर्जर देव थे, सिद्धारा देव, माना देव, सोमदेव, ऐसे करके ये अलग अलग रूलर्स आए। इन किंग्स ने कंस्ट्रक्ट करी वाटर बॉडीज़ टर्म्ड एज नौलाज। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन्होंने जो वाटर बॉडीज़ कंस्ट्रक्ट की वो आज भी बहुत फेमस है वहाँ पे। तो द्वाराहाट में इन्होंने नौलाज करके एक वाटर बॉडी थी या नाला जैसे भी आप उसको बोलना चाहें, तो उसको इन्होंने कंस्ट्रक्ट किया और जो कि फेमस थे अपनी मैनेजमेंट सिस्टम के लिए, यानी कि जो वाटर मैनेजमेंट सिस्टम था इन नौलाज का वो बहुत ज़्यादा फेमस था। फिर अब कत्यूरी डायनेस्टी के जब ये सब रूलर्स आए, कत्यूरी डायनेस्टी ख़त्म हो गई, तो अब बात आती है कि कत्यूरी डायनेस्टी में एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था। तो एडमिनिस्ट्रेशन देख लेते हैं। जो पांडुकेश्वर कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शंस हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप जो है कत्यूरीज़ का उसके बारे में इंफॉर्मेशन देता है। तो क्वेश्चन सीधे सीधे यहाँ से बनेगा कि कत्यूरीज़ का जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप है वो किसके थ्रू पता चलता है? वो पांडुकेश्वर कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शंस के थ्रू हमें पता चलता है। The king was at the vertex of administrative pyramid. जो किंग है, राजा थे, वो वर्टेक्स पे थे, यानी कि सबसे ऊपर हुआ करते थे एडमिनिस्ट्रेटिव पिरामिड पे, जो कि लॉजिकल सी बात है, हमेशा ऐसे ही होता है कि राजा किसी भी डायनेस्टी का सबसे ऊपर होता है। और उन्होंने अपने ऊपर टाइटल लिया था एक परम भद्र का महाराजाधिराज, है ना, महाराजाधिराज, ऐसा करके उन्होंने अपना जो है एक टाइटल भी ले लिया था।
महाराज धीराज परमेश्वर, पूरा जो है वो परमेश्वर भी यहाँ पे आएगा, ठीक है। And assisted by council of ministers. उसके बाद फिर जैसे अभी जो प्रेजेंट जो टाइम चल रहा है उसमें भी ऐसे ही होता है कि सबसे ऊपर प्राइम मिनिस्टर होते हैं, उनके साथ फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होती है जो गवर्न करती है पूरे देश को, जैसे लाइक इंडिया को। तो लाइक वाइज वहाँ पे एक राजा हुआ करता था और राजा के साथ साथ फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हुआ करते थे जो उनकी हेल्प करते थे, जिसमें एक प्राइम मिनिस्टर होते थे, अमत्या जिनको कहते थे, एक मिनिस्टर ऑफ रिलीजियस अफेयर्स थे, अब देखिए बहुत अजीब सा नाम है, महादान अक्षपतलाधिकारता, देख लीजिएगा, है ना, सॉरी फॉर द प्रोनाउंसिएशन, बड़ा अजीब सा नाम है। Minister of war and peace हुआ करते थे, महासंधि विग्रह अधिकर्ता, और कमांडर इन चीफ थे महासमंता। तो ये सब जो थे अलग अलग रूलर्स थे, या सॉरी अलग अलग ऑफिसर्स थे जो प्राइम मिनिस्टर के साथ साथ किंग के हेल्प किया करते थे, यानी कि जो किंग था किंग को कौन कौन सपोर्ट करेगा, तो ये सब लोग होंगे जो वहाँ पे किंग के एक गवर्निंग काउंसिल में होंगे और वहाँ पे जो है उनकी हेल्प करेंगे अपनी डायनेस्टी को, अपने किंगडम पे रूल करने के लिए। किंगडम जो है कई टुकड़ों में बटा हुआ था into many chieftaincies and was ruled by samantas. ज़रूरी भी है क्योंकि एक राजा, अकेला राजा जो है पूरे साम्राज्य को अकेला नहीं देख सकता था, तो इसलिए जो किंगडम था उसको छोटे छोटे हिस्सों में कुछ डिवाइड कर रखा था और कुछ सब पे समंता छोड़ रखे थे, यानी कुछ मिनिस्टर्स छोड़ रखे थे। अब वो मिनिस्टर्स जो हैं सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ से देख देख के बताएंगे। एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप के लिए किंगडम वाज डिवाइडेड इनटू प्रांत, उनको प्रांत में, विषय में यानी कि प्रोविंस में, क्षेत्र में चोट बांट रखा था। और सबको कौन कौन गवर्न करते थे, जैसे कि उपारिका था एक गवर्नर करता था, विश्व को करता था प्रोविंस को विषयपति, और क्षेत्र को करता था क्षेत्रपाल। तो ये इस तरह से सभी चीज़ें वहाँ पे गवर्न हुआ करती थी। जो पांच विषय थे वो कौन कौन से थे, एक तो थे कार्तिकेयपुरा, ये रीजन था जोशीमठ और कत्यूर वैली। तो अब आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि कार्तिकेयपुरा कहाँ किस किस के बीच का रीजन है। तो जोशीमठ जो है वो बद्रीनाथ के पास है, तो यानी कि वहाँ से कत्यूर वैली यानी कि जो कुमाऊँ में कत्यूर वैली है, तो वहाँ पे जो रीजन है वो कार्तिकेयपुरा हुआ करता था। एक टंकनपुरा हुआ करता था, ये अलकनंदा वैली जो है ऋषिकेश से जस्ट ऊपर जो अलकनंदा वैली है उसको टंकनपुरा कहते थे। फिर अंतराग, ये रीजन था भागीरथी और अलकनंदा रिवर के बीच में। फिर ऐसला, जो ऐसला है ये क्या है, भागीरथी और यमुना रिवर के बीच में है। फिर मायापुर हाट, ये हरिद्वार और भाबर रीजन के बीच में। तो इस तरह से करके पांच विषयज हैं जो अलग अलग रीजन थे जिसमें कत्यूरी डायनेस्टी का पूरा किंगडम फैला हुआ था और बाद इस तरह से इनको विषयपति के द्वारा इनको रूल किया जा रहा था। जो गांव हुआ करता था वो स्मॉलेस्ट एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट हुआ करती थी कत्यूरी डायनेस्टी में एंड हेडेड बाय महामनुष्य। ये लॉजिकल सी बात है, हमारे यहाँ भी अभी भी ऐसे ही है कि गांव जो होता है वो सबसे छोटा होता है एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट के हिसाब से, और उसको जो हेड किया करते थे वो महामनुष्य किया करते थे। किंग को असिस्ट किया करते थे महादंड नायक। महादंड नायक जो है चीफ जस्टिस थे, यानी कि चीफ डिस्पेंसर ऑफ जस्टिस। तो महादंड नायक यानी कि वो पर्सन जो एक तरह से जज होगा और वहाँ पे अगर कोई भी क्राइम होता है तो उसका जो फैसला सुनाएगा वो महादंड नायक सुनाएगा।
तो क्राइम्स उस टाइम पे देखे जाएँ तो क्राइम ज़्यादातर नेग्लिजिबल से थे, यानी क्राइम्स नहीं होते थे, और ज़्यादातर जो केस हुआ करते थे वो या तो चोरी के हुआ करते थे या ट्रेटस बिहेवियर। ट्रेटस बिहेवियर का मतलब हुआ कि आपने देशद्रोह किया या राजद्रोह किया, कि आपने अपने किंगडम की बात किसी राइवल किंगडम के रूलर को बताई या उनको बताई, तो वो ट्रेटस बिहेवियर है। तो जुडिशल एडमिनिस्ट्रेशन में जो अलग अलग ऑफिसर्स थे वो कौन कौन थे? जैसे एक थे दोष परहदिका, यानी कि ये जो इन्वेस्टिगेटर था क्राइम का, फिर चौरा धरनिका जो एप्रीहेंडर थे, यानी कि जो थीव्स को पकड़ते थे, फिर दंड पासिका यानी कि जो पनिशमेंट को वील्ड करते थे, डंडिका जो पनिशमेंट को एग्जीक्यूट करवाते थे, यानी जिसको पनिशमेंट मिल गई तो मान लेते किसी को फांसी की सज़ा हुई फॉर एग्जांपल, तो अब उसको कैसे एग्जीक्यूट करना है तो वो डंडिका करेगा। और महाप्रतिहारा ये चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर हुआ करता था जो किंग की सिक्योरिटी को सुपरवाइज करता था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है आपसे कि कत्यूरी डायनेस्टी में राजा की सिक्योरिटी के लिए कौन जिम्मेदार था, तो वो महाप्रतिहार थे जो राजा की सिक्योरिटी के लिए जिम्मेदार हुआ करते थे। फिर मिलिट्री डिपार्टमेंट जो हुआ करता था वो हेड किया करते थे कौन? महासमंता। तो महासमंता उसको हेड किया करते थे। 73 फोर्ट्स थे गढ़वाल में और 48 थे कुमाऊं में। कत्यूरी डायनेस्टी के दौरान 73 फोर्ट्स गढ़वाल में थे और 48 कुमाऊं में थे। और ब्रिटिश ऑक्यूपेशन जब हो गया तो जी डब्ल्यू ट्रायल जो थे, ये अभी हम पढ़ेंगे जब ब्रिटिश ऑक्यूपेशन वाला आएगा, अभी कुछ टाइम बाद आएगा ये चैप्टर हम पढ़ेंगे जब, तो वो सेकंड कमिश्नर थे कुमाऊं के। तो यहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। क्वेश्चन सीधे सीधे एक नंबर का सवाल इस तरह से पूछ लिया जाएगा आपसे कि कौन कुमाऊं के सेकंड कमिश्नर थे, तो जी डब्ल्यू ट्रायल जो थे वो कुमाऊं के सेकंड कमिश्नर थे। फिर आता है कत्यूरी आर्किटेक्चर। तो यानी ये पूरा कत्यूरी एडमिनिस्ट्रेशन था, यानी कत्यूरीज के टाइम पे एडमिनिस्ट्रेटर किस तरह हुआ करते थे, तो वो चीज़ यहाँ पे आपको बताई गई है। इनको आप बार बार जितनी बार आप रिवाइज़ करेंगे उतनी बार आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है और आपके एग्जाम में ये चीज़ें ध्यान भी रहेंगी। नेक्स्ट आता है कत्यूरी आर्किटेक्चर। तो Katyuri period is known as the golden period of architecture in Uttarakhand. तो उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ हुई पूरे Uttarakhand में, यानी कि पूरे किंगडम में, Uttarakhand एज अ स्टेट कह दो इस टाइम पे, प्रेजेंट टाइम पे, उस टाइम पे एज अ किंगडम कह दो, तो उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ हुई। कत्यूरीज़ के अंदर एक हाई सेंस था एस्थेटिक्स का, यानी कि जो सुंदरता है किस तरह से एस्थेटिक दिखेगी उस चीज़ की, and the credit of building a major portion of the temples and sculptures in the region goes to them. तो बहुत ज़्यादा जो मेजर पोर्शन है टेम्पल्स का, स्कल्पचर्स का, वो किन को जाता है? उनको उनको जाता है, कत्यूरी डायनेस्टी के किंगडम के रूलर्स को जाता है, जिन्होंने कई सारी बिल्डिंग्स, बिल्डिंग्स मतलब टेम्पल्स हो गए या फोर्ट्स हो गए, उन्होंने वो जो वहाँ पे बनवाए। ये जो इन्फ्लुएंस थे किस तरह थे? गुजरात और राजपुताना स्टाइल से इन्फ्लुएंस थे, यानी कि गुजरात में जो मंदिर या फोर्ट्स बनते थे, राजपुताना यानी कि राजस्थान में जो मंदिर फोर्ट्स बनते थे, उनसे काफ़ी इंस्पायर थे और उसी स्टाइल में इन्होंने भी यहाँ पे बनवाए। जो मोस्ट रिमार्केबल पीरियड था टेम्पल आर्किटेक्चर का वो टेंथ और इलेवेंथ सेंचुरीज़ में था, है ना, यानी कि 900 से लेके 1000 एडी, यानी 1000 साल जो सौ सॉरी सौ साल का जो पीरियड था ये वाला, उसमें काफ़ी इन्होंने काम किया।
जो टेम्पल्स थे इस पीरियड के, ये प्रतिहारा स्टाइल में थे। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, आपसे पूछ सकते हैं कि प्रतिहारा स्टाइल में थे और कभी ऑप्शन में आए गुजरात स्टाइल, राजपूताना स्टाइल, तो वो भी सही होगा। उसके बाद आते हैं the pediments, the काकशानाज और seat of mandap, the niche and the porches at Baijnath, Dwarahat, Katarmal, Adi Badri, Bageshwar, ये सब प्रतिहारा सोलंकी स्टाइल। सोलंकी स्टाइल गुजरात में है, प्रतिहारा स्टाइल ये राजस्थान का भी कुछ पोर्शन कवर करता है। तो जैसे मंडप में सीट हो गई, जहाँ पे जो मंडप वो होता है जहाँ जो गर्भगृह के सामने होता है, जहाँ पे डिवोटीज़ बैठ के पूजा करते थे, है ना। पोर्चेज हैं, जैसे कि बैजनाथ के मंदिर में अगर आप जाएंगे, जो कि इस टाइम पे बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट में है, द्वाराहाट जाएंगे, कटारमल जो सूर्य मंदिर है उसमें जाएंगे, आदि बद्री जाएंगे या बागेश्वर में जाएंगे, तो वहाँ पे सारे जो मंदिर बने हुए हैं ये, ये प्रतिहारा सोलंकी स्टाइल के मंदिर बने हुए हैं। फिर जो टेम्पल्स हैं चंपावत के और एक द्वाराहाट का, वो गुजराती और राजस्थानी स्टाइल में बने हुए हैं। तो चंपावत के मंदिर और द्वाराहाट के मंदिर ये गुजराती राजस्थानी स्टाइल में बने हैं। सेंक्टम जो था, यानी कि जहाँ पे भगवान की ईष्ट देव की मूर्ति जहाँ पे हुआ करती थी, उसके ऊपर, यानी कि उसके ऊपर जो है एक शिखर हुआ करता है। शिखर यानी कि वही ऐसा ऐसा स्ट्रक्चर हुआ करता है, बहुत ही हाइट वाला स्ट्रक्चर होता है ये। In some areas known as viman, इनको विमान भी बोलते हैं। फिर एक एम्बुलेटरी पाथ होता है। एम्बुलेटरी पाथ का मतलब क्या है, जिसको हम परिक्रमा कहते हैं, कि जिस जब हम भगवान के मंदिर में जाते हैं तो मंदिर में जाने के बाद, पूजा करने के बाद हम भगवान के चारों तरफ एक राउंड लगाते हैं, उसको एम्बुलेटरी पाथ कहा जाता है फॉर परिक्रमा। एक कॉन्ग्रीगेशन हॉल है, यानी कि मंडप, यानी कि जो गर्भगृह के सामने होता है, जहाँ पे बैठ के आप पूजा कर सकते हैं। And sometimes an anti chamber, यानी कि अंतराल एंड पॉर्च बिटवीन गर्भगृह एंड मंडप। तो कभी-कभी क्या होता है कि मंदिर काफ़ी बड़े होते हैं, तो उनमें क्या होता है कि डायरेक्ट गर्भगृह के सामने मंडप नहीं होता, गर्भगृह और मंडप के बीच में एक पतला सा गलियारा होता है, यानी कि एक रास्ता होता है, उसको पोर्च कह देते हैं। ठीक है, तो ये इस तरह से टेम्पल का आर्किटेक्चर था या आर्किटेक्चर था जो उस टाइम पे कत्यूरी डायनेस्टी के जो रूलर्स थे उन्होंने कमीशन करवाया था। अब अलग-अलग तरह के जो मंदिर हैं वहाँ पे कौन-कौन से थे वो देख लेते हैं। सबसे पहले आता है टेम्पल ऑफ कटारमल। तो ये अपने आप में बहुत ही फेमस मंदिर है। वेद में सूर्य को डिस्क्राइब किया गया है कि ये एक स्टोर हाउस है इनएग्जॉस्टिबल एनर्जी एंड रेडियंस। तो ये फैक्ट भी है कि भाई सन जो है, जो अर्थ पे पूरी लाइफ का जो सोर्स है वो सन ही है। तो अगर सन नहीं होगा तो धरती पे जो लाइफ है वो नहीं होगी। तो ये इनएग्जॉस्टिबल एनर्जी है, यानी कि ऐसी एनर्जी है जो ख़त्म नहीं होने वाली। हाँ, प्रेजेंट में ख़त्म नहीं होने वाली, जब तक इंसान है, जीवित है, हम कभी भी ऐसा नहीं देखेंगे कि सन की एनर्जी ख़त्म हो गई, क्योंकि सन की एनर्जी अभी कहा जाता है कि सन की लाइफ फाइव बिलियन ईयर्स है, विच इज़ वेरी ह्यूज है ना, जो बहुत ज़्यादा साल है। तो फिर कई सारे हिम्स लिखे हुए हैं इन प्रेज ऑफ सन, यानी कि कई सारी गाथाएँ या कई सारे जो चीज़ें होती हैं वो सन के प्रेज में लिखी गई हैं, उनकी तारीफ़ में लिखी गई हैं इन द सूर्य उपनिषद। सूर्य उपनिषद एक नाम से एक उपनिषद है जिनके नाम, जिसमें सूर्य के लिए, सूर्य भगवान के लिए काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट या आप कह सकते हो कि हिम्स लिखी गई हैं। Mayura, one of the literates in the court of Harshavardhana in the seventh century A D composed Surya Shatakam in praise of the god Surya. तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि मयूरा जो थे ये हर्षवर्धन की कोर्ट में थे और उन्होंने जो है सूर्य शतकम को कंपोज किया गॉड सूर्य की प्रेज में। यजुर्वेद में जो Himalayan region sun worship assumed an important place, तो यजुर्वेद के दौरान जो हिमालयन रीजन में जो सूर्य भगवान की जो पूजा थी उसने अपना आप में एक इंपॉर्टेंट प्लेस एज्यूम कर लिया, यानी कि एक इंपॉर्टेंट प्लेस ले लिया और उसके बाद से काफ़ी लोग सूर्य भगवान की पूजा करने लगे। Uttarakhand में जो कल्ट है सूर्य का, besides Shiva, Vishnu and Durga is very popular. यानी कि देखिए Uttarakhand के अंदर शिव भगवान, विष्णु और दुर्गा, इन तीनों की तो पूजा हुआ ही करती थी, साथ ही साथ अब फॉलोअर्स बनने लगे सूर्य भगवान के भी, यानी कि शिव जी, विष्णु और दुर्गा जी के बाद सूर्य के भी कल्ट एक निकलने लगा, यानी कि फॉलोअर्स होने लगे जो स्पेसिफिकली अपने आप को डेडिकेट करते थे किसको, टू सूर्य गॉड। इसकी जो एंटिक्विटी है, यानी कि इसके बारे में जो हमें पता चलता है, can be traced to the Taleshwar copper plate grants of the fifth and six centuries AD. तो फिफ्थ सिक्स सेंचुरीज़ की जो तालेश्वर कॉपर ग्रांट्स हैं उसमें पता चलता है कि सूर्य भगवान का जो इन्फ्लुएंस है या उनका जो कल्चर है यहाँ पे Uttarakhand के अंदर वो डेवलप होना शुरू हो गया था। नेक्स्ट आता है कि Katyuris and Chand king of Kumaon favour the cult of Surya. तो यानी कि जो कत्यूरीज हैं, चंद रूलर्स अभी हम पढ़ेंगे बाद में, चंद रूलर्स अभी आगे आएगा। तो कत्यूरीज जो थे और जो चंद किंग थे कुमाऊँ के, उन्होंने सबने सूर्य का जो कल्ट था उसको फेवर किया। एटी आइकन्स हैं सूर्य के throughout Kumaon and Garhwal. Statues installed known as Baraditya, Surya Narayan and Bhaumaditya. यानी कि सूर्य भगवान के लिए तीन तरह के स्टैचूज इंस्टॉल किए गए, कौन कौन से, एक तो बारादित्य, एक सूर्य नारायण, एक भौमादित्य। एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है सूर्य भगवान के लिए in the month of Paush, Paush के महीने में, जो कि महीना भी पंद्रह दिसंबर से पंद्रह जनवरी तक का जो महीना होता है उसको पौष का महीना कहते हैं। या ड्यूरिंग द एक्लिप्स, जब एक्लिप्स होता है, यानी कि ल्यूनर एक्लिप्स या सोलर एक्लिप्स जब होता है तो उस टाइम पे हम सूर्य भगवान की पूजा करते हैं। मिडिवल एजेस में, यानी कि जब थर्टीन हंड्रेड फोर्टीन हंड्रेड के बाद जो वर्शिप ऑफ सन थी वो बिकेम वेरी पॉपुलर। तो मिडिवल एजेस में तो सूर्य भगवान की जो पूजा थी वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई। प्रेजेंट टाइम पे भी सन की पूजा बहुत इंपॉर्टेंट है। ज़्यादातर लोग सुबह एक जल अर्पण करते ही हैं, है ना, अर्घ देते हैं सूर्य भगवान को सुबह उठने के बाद, नहाने धोने के बाद।
कुमाऊं में best preserved images located in the temples of Jageshwar. Jageshwar Dham अगर आप जाएंगे बहुत इंपॉर्टेंट है वहाँ पे, अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में है और बहुत सुंदर, यानी मैं आपको 125 प्लस टेम्पल हैं इसके अंदर, छोटे छोटे मंदिर हैं और बहुत ही अच्छे से उनको प्रिजर्व किया गया है। फिर द्वाराहाट है, बैजनाथ है, कटारमल और Daniya. Surya images in the northern India influenced by the Iranian style. तो भारत में जो, अ, साउथ को छोड़कर अगर नॉर्दर्न इंडिया की हम बात करें तो नॉर्दर्न इंडिया में जो सूर्य की इमेजेस हैं वो ईरानियन स्टाइल से, क्योंकि, अ, ऊपर का जो रीजन था ये पास है, अ, ईरान के, तो अगर हम देखें तो पहले फ्री पैसेज हुआ करता था, पहले कंट्रीज़ नहीं हुआ करती थी तो बॉर्डर फ्री हुआ करता था। और पाकिस्तान और जो अफ़गानिस्तान, प्रेजेंट पाकिस्तान अफ़गानिस्तान है, ये भी एक अखंड भारत का हिस्सा हुआ करता था पहले, यानी कि जब पार्टीशन से पहले की बात मैं अगर करूँ तो। इसलिए ईरान का काफ़ी इन्फ्लुएंस रहा नॉर्दर्न इंडिया के कल्चर पे, और सूर्य की जो इमेजेस थी नॉर्दर्न इंडिया में उन पे काफ़ी इन्फ्लुएंस रहा ईरानियन स्टाइल का। All the images of Surya is sporting a pointed cap, एक पॉइंटेड कैप हुआ करती थी, ट्यूनिक, ओपन कोट पहन रखा है और हाई बूट्स पहन रखे हैं, तो ये सूर्य की इमेजेस हैं। साउथ इंडिया में अगर हम बात करें, रिमेन चेस्ट, यानी कि वो बिल्कुल एज it is रहे जैसे हुआ करते थे, and pure, and did not adopt the Iran elements. और साउथ इंडिया के जो काउंटर पार्ट थे, यानी कि साउथ इंडिया में जो सूर्य इमेजेस हैं, उन्होंने ईरान का स्टाइल अपनाया नहीं। एक मैग्निफिसेंट स्टैचू है सन गॉड का और पोन राजा का, कहाँ पे? कटारमल में। फिर स्टैचू जो थे वो अष्ट धातु के बनते थे। अष्ट का मतलब होता है आठ, यानी कि एक एलॉय ऑफ एट मेटल्स, है ना। तो आठ मेटल्स का एक एलॉय बना दिया जाता था सभी को मिलाकर, और उससे अष्ट धातु से कोई भी चीज़ बनाई जाती है। Katarmal temple is on the right bank, ये कोसी नदी के किनारे है, at a distance of 17 kilometre from Almora, Almora से 17 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। नेक्स्ट आता है Katarmal temple is the only important shrine dedicated to Surya in the northern part of India. तो नॉर्दर्न इंडिया में मेजरली कटारमल टेम्पल ही इंपॉर्टेंट है, अ, सूर्यदेव को जो डेडिकेटेड है। बाकी फिर अब, अ, कोन-, कोणार्क का मंदिर है जो पुरी में, वहाँ पे वो सूर्य भगवान को डेडिकेटेड है, है ना। And the temple is locally known as Baradit. तो बारादित कहते हैं, अ, टेम्पल को लोकल में, लोकल यानी वहाँ के जो लोग हैं, अल्मोड़ा के आसपास के जो लोग हैं, उनको बारादित बोलते हैं। वैसे कटारमल टेम्पल है। एक और स्टोरी होती है गर्भगृह के ऊपर which is completely dark, जो बिल्कुल डार्क है, यानी कि इसी मंदिर की अगर मैं बात करूँ तो striking resemblance with the Solanki temples of Gujarat and Rajputana. तो इन्होंने क्या कर रखा है कि गर्भगृह के ऊपर एक स्टोरी बना रखी है जो बिल्कुल डार्क है, अंधेरा रहता है उसके अंदर। ये जो सोलंकी स्टाइल के मंदिर थे गुजरात के, राजपुताना के, सेम उसी स्टाइल में यहाँ पे ये बना हुआ है।
नेक्स्ट आता है गोपेश्वर श्राइन की अगर मैं बात करूँ तो Gopeshwar is the headquarter of the Chamoli district. पहली बात तो ये इंपॉर्टेंट है, तो चमोली डिस्ट्रिक्ट का वो हेडक्वार्टर है। फिर गोपेश्वर श्राइन जो है ये बिल्ट हुआ है उसी प्रिंसिपल पे जिस तरह से कटारमल मंदिर बना है। तो जिस तरह से कटारमल मंदिर बना है उसी स्टाइल में गोपेश्वर मंदिर भी बना हुआ है। Is a relief of small chaitya windows, जैसे चैत्य हॉल हुआ करते थे बुद्धिज़्म रिलीजन में, उस हिसाब से चैत्य विंडोज़ हैं और ह्यूमन फेसेस कार्व्ड हैं शिखर पे, यानी कि इस मंदिर का जो शिखर है उस पर इंसान को, इंसानों के चेहरे यानी ह्यूमन फेसेस जो हैं वो कार्व्ड हैं। Lalita is the goddess of divine bliss and an epithet for Shiva's spouse Parvati. तो ललिता जो हैं वो एक गॉडेस हैं डिवाइन ब्लिस के, यानी कि एक आपको मतलब जो एक अनुभूति होती है डिवाइन की, डिवाइन का मतलब होता है बहुत ही जो एक आप कह सकते हो एक, एक सुख या शांति की बात करें मैं अगर इसमें, and an epithet for Shiva's spouse Parvati, यानी कि एपिथेट का मतलब हो गया कि उनका इस तरह से भी उनको बुलाया जा सकता है, जैसे शिवा की जो स्पाउस है पार्वती, उसके अलावा अगर हम पार्वती ना कह के ललिता कह दें तो एक ही बात है, इस तरह से आप समझ सकते हैं। तो बैजनाथ टेंपल है, चलिए बैजनाथ टेंपल से हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नहीं तो क्या होगा कि ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी और फिर आपके लिए भी नोट्स बनाने में प्रॉब्लम होगी। सो बैजनाथ टेंपल से नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करते हैं। तो बाकी आप नोट्स बनाते रहिए और वीडियो को देखते रहिए। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में नीचे बता सकते हैं, और अगर आपको कॉल या व्हाट्सअप करना है तो एक ही नंबर है seven double six five eight zero, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे seven double six five eight zero double four two one, तो आप इसी पे ही मैसेज या कॉल कीजिएगा। चलिए, so thank you and bye bye.